इंडियन टीवी नियूज देश का तेजी से बढ़ता नियूज नेटफर्क नमस्कार आप देख रहे हैं इंडियन टीवी नियूज आईए आपको ले चलते हैं आज की बड़ी खबर पर संदिगन परिस्तितियों में जाडियों में मिला अग्यात युवक्का शव युवक्का शव मिलने से शेतर में मचा हड़कम सूचना पर पहुंची पुलिस जाश में जुटे मामला मिल एरिया धाना शेतर के अंतरगत जवाहर दिहार कॉलोनी सत्त ओवर ब्रिज के नीचे का है जहां आग सुबर जाडियों में एकाग्यात युवक्का शव मिलने से हड़कम मच गया शव की सूचना मिलते ही घटना स्थर पर ग्रामिनों की भारी भीड जुट गई स्थानिये लोगों ने 112 नंबर पर पुलिस को सूचना दे मौके पर पुलिस ने मृतक युवक्क के शनाक्त कराने का बहुत प्रयास किया लेकिन सफलताद नहीं मिल पाई मृतक युवक्क के उम्रे 32 वर्ष के आसपास बताई जा रही है उसके बाद पॉरें सिंग टीम को बुला कर शब का परिक्षन करने के बाद कबजे में लेकर पोस्मॉटम के लिए भेजा और मृतक की युवक्क की शनाक्त के लिए आसपास के थानों के साथ साथ सोचिल मीडिया का सहरा ले रही है सरे एक अग्यात सो मिला है देखें आज सुबा हमारी 112 को और मिल एरिया थाने पुलिस को सुचना मिली की आटिय मोड के पास एक अग्यात व्यक्ती जिसके उम्र लगभग 32 वर्स है सो मिला हुआ है सुचना पर ततकाल हमारी 112 की टीम और अस्थानी धाना की टीम और पुरेंसिक टीम पहुंची और सुच को कबजे में ले करके उसका पंचायत नामा भारा गया और नियमा मुसार पोस्ट माटम के लिए भेज दिया गया है सुच की अभी सिनाक्त नहीं हो पाई है इसके लिए हमने सोसल मेडिया पर हमारे डिश्टिक कंट्रोल रूम पर भेजा गया उसकी फोटो डाली गई है जल्दी ही सिनाक्त हो जाएगी और इस अंदर में अग्रिम विदिक करवाई की जाएगी इसी तरह देश दुनिया की हर खबर को जानने के लिए देखते रहे इंडियन टीवी न्यूज हमारे चानल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे इस वीजियो को शेयर जरूर कीजिए धन्यवाद फिर मिलते हैं अगली खबर के दाद